खीरे की इतनी जादा हट के ये रेसिपी जो मैं आपसे चैलेंज करता हूँ कि जादा तर लोगों ने इसको घर में नहीं बनाया होगा ये एकदम हट के रेसिपी है और इसको बनाने के लिए हमने दो खीरे ले ली हैं आप इस वीडियो को अंत तक देखें क्योंकि जादा तर लोगों ने इस रेसिपी को कभी भी ट्राइ नहीं किया होगा आपको क्या करना है दो खीरों को अच्छे से उनकी ऐसे एंड वाले पार्ट चला के गोल गोल घुमा के उनकी करवाहट निकाल लेनी जी है दोस्तों देशी खीरों में करवाहट होती है लेकिन ये बहुत ही बढ़िया होते हैं सेहत के लिए तो हमने खीरे की करवाहट निकाल लिए ऐसे दोनों खीरों की आपको करवाहट निकाल लेनी है हमारे दोनों खीरे लगबग छीलने लगे हैं आप क्या कीजिए आप एक प्लेट में रख लीजी इन दोनों खीरों को छील के क्योंकि आज रेसिपी बनने वाली है आपको इसे खा के मज़ा आ जाएगा आप अपनी उंगलिया चाटते रह जाएंगे तो चलिए हमने दोरों चील के स्थाली में ले लिया और आप इनको फटा फट से कद्दुकश कर लेते हैं दोनों खीरों को हमने बिल्कुल मुहीम कद्दुकश कर लेना है और आपको कद्दुकश करने के बाद इसका रस अलग कर लेना है वो हम अभी आपको इसी वीडियो में दिखाते हैं कि इस आपको बता चुके हैं कि हमने इसका पानी निकालना होगा क्योंकि जो खीरा होता है उसमें पानी कि मात्रा बेहली जाद होती है और चीजे का पानी तो घीरे का जो पानी है वो अलग हो जायेगा और जो उपर खुरा यहमने कि किया था वो एक दम हमें थोड़ा ट्राइटा मिल जा करो तो आपको इसको तब तक दबाना है जब हो तक आपका उपर वाला खेया तोड़ा ट्राइं नहीं हो जाए आपको ऐसा फील होना चीए कि अब यह खीरा एकदम सूखा-सूखा मिल चुका है तो यह देखिए दोस्तों हमने कितना ज़ादा इसमें पानी निकाल लिया है खीरे का अब यह हमारा खीरा लगबग ड्राइ हो चुका है तो जो हमने पानी निकाला उसको हम वेश नहीं जाने देंगे उसको हम यूज करेंगे क्योंकि इसमें जैसे की मैंने आपको पता है देर सारे विटामिन्स होते हैं तो अब हमने क्या करा इस खीरे के पानी में दो कप आठा डालखे चोटे कप थे हमने आटा गूंद लेना है आटे में साथ में हमने डाल दिये एजवैन और एक चमच डाल देंगे हम नमक आदा चमच नमक डाल लेंगे फ्रेंज और उसके बाद हम डाल लेंगे थोड़ा सा ओयल और अब इस आटे को खीरे के पानी वाले आटे को हम अच्छे से गूंद लेंगे आप देख सकते हमने कितने अच्छे से आटा गूंद लिया आपको प्रॉपर्ली इसकी नीडिंग करनी है थोड़ा सा मुलायम करना है अच्छे से अब दोस्तों जो हमने वहाँ पे दूसरी साइट खीरा हमने कद्दू कश करके बचा के रखा था उसका क्या करना है आपको पताते हैं उसकी हमको एक स्टाफिंग बनानी है बहुत ही बढ़िया सबसे पहले तो अब देख सकते हैं हमारा आटा गूंद के तयार हो गया है तो इसको अच्छे से हमने नीडिंग कर ली है तो लगबग 10-15 मिनट के लिए इसको नीडिंग करने के बाद तयार करने के बाद ढखके रख लेंगे और उसके बाद हम जो खीरा हमने कद्दू कश करके शूणesten करके रखाता उसकी बढ़िया से थाविविंग तो आप देख सकते हैं यह हमारा आठा तयार होगा इसे धक कर रख लेते हैं और वहीं अब दूस्री तरफ हम एक ले लेते हैं Pan हम बना रहे हैं खीर कीIVE स्टफिंग तो पैन में हमने लिया जीरा थोड़ा सा यू अइल हलका बून्ने के जाल दीš ग्रीन चिली संद्वां हमने कि इसको हलका सा ऑख सथे करा और उसके बाद यसमें ढाल देंड़ गूसरी दुप अब दाल देंगे जिं करना है थोड़ा सा सुनहरे हो जाएंगे उसके बाद हम इसमें जो हमने खीरा कद्दू कश करके रखा था वह एड़ करेंगे एक दम सूखा था खीरा थोड़ा बहुत हलका बहुत पानी होता है पूरा नहीं निकलता लेकिन मैक्सिमम निकाल दिया है अब इसका पानी और जो पानी होगा ना इसमें मौइस्चर होगा खीरे में वह भी अच्छे से निकल जाएगा तो आप इसको अच्छे से भून लीजिए लगब दो से तीन मिनट मीडियम आच पर आप इसे अच्छे से भून लेंगे और उसके बाद आप इसमें अपने स्पाइसी आड़ करें यलो कलर दे सकते हैं हल्दी की मदद से और किचन किंग मसाला अब अच्छे से अपने इस मिश्रन को आप मिक्स कर लीजिए लगब एक से दो मिनट में यह पक्के अच्छे से तयार हो जाएगा ध्यान रखें आपको इसमें पानी आड़ नहीं करना क्योंकि आब हम बनाएं होता है तो स्टफिंग तयार हो गई है खीरे के प्राठे की अब हमारे आटे को भी 15-20 मिनट हो चुके हैं तो फटा फट से हमने क्या करना है प्राठा भी अलग स्टाइल से बन रहा है हमने क्या है इसमें दो छोटे छोटे डो लिए और हम इसको रैप भी कुछ अलग तरी पूरी के साइज का बना लिया उसके बाद एक और डो ले लिया था उसे भी पूरी के साइज का बना लेते हैं यह थोड़ा डिफरेंट टाइप का प्रांठा है शायद इस तरीके से प्रांठे की स्टफिंग किसी ने शायद ही करी हो तो चलिए आप देख सकते हैं दोनों तैयार हो चुके हैं हमारे लगबग फटाफट से अब कर लेता हैं इनमें स्टफिंग यह देखिए दोस्तों खीरे की होगी स्टफिंग और यह प्रांठा इतना बढ़िया स्टफ्ट बनता है इतना मज़ेदार बनता है आपको मज़ा आ जाएगा कि यार यह वी एक रेसि अच्छे से ज़रो करें बड़ा कर लेना है पृँचे साइज में लआ लना है तो चलिए आप देख सकते हैं हमने अच्छे चुको बढ़ाकरना शुरू कर दिया, विनीग नस यह कि यह ह container की वज़र से स्वादिश्ट होता है और रोज रोज हम इक ही खाना खाjed का कैंई बूर हो जाते हैं तो कुछ नई चीज एक नई विराइटी मिलने लगती है दोस्तों वीडियो को ज़रूर शेर कर लीजेगा और हमारे पेज को ज़रूर लाइक कीजेगा हमारे चानल को फॉलो कर डीजेगा सब्सक्राइब कर डीजेगा आप देख सकते हैं कितना बढ़िया प्रांठा सिक के तयार होगा आप इसको देख के भी खुश हो जाएंगे क्योंकि इसके आटे में भी खास बात थी इसे खीरे के पानी के साथ मला गया है फ्रेंट्स देख लेते हैं कितना बढ़िया यह देखे कितना बढ़िया स्टफड दिख रहा है यह मिलीशियस है गरेंटेड मजा आने वाला है मैं इसको दाल के साथ और प्याज के और अचार के साथ खाऊंगा मिर्ची के अरे वही वह मजा आ जाएगा यार तो चलिए फट और इपनी फैमिली का ख्याल रखें और जाते जाते जरूर वीडियो को लाइक कर लीजेगा शेयर कर दीजेगा हमारे पेज को फॉलो और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा थैंक्यू सो मच मैं डालेता हूं प्लेट में और खा लेता हूं आप भी जाएए बनाईए औ काई